नमस्कार दोस्तों, Sharan Classes में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो कि आगे आने वाले एग्जाम, जैसा कि आपको पता है कि 29 नवंबर को आप सभी का बिहार दरोगा का मेंस एग्जाम है और 13 दिसंबर को बिहार एसएससी का मेंस एग्जाम है, जिसमें कि आपको हिंदी का सामान्य सामान्य हिंदी का पेपर देना है। तो इसके पर्सपेक्टिव से ये जो सेट होने वाला है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस सेट में हम 50 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो को अंत तक देखें, किसी भी क्वेश्चन को स्किप ना करें, क्योंकि इनमें से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट हो सकता है। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन और एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। आज का पहला सवाल है, ढपोर शंख का क्या अर्थ होता है? यहाँ पे आप देख रहे हैं ढपोर शंख, इसका क्या अर्थ होता है ये आपको बताना है। तो ढपोर शंख का अर्थ होता है बेवकूफ़, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बेवकूफ़। याद रखिएगा, ढपोर शंख का अर्थ होता है बेवकूफ़। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, चेष्ट का विलोम शब्द इनमें से कौन सा होगा? आपको बताना है चेष्ट का विलोम शब्द। तो चेष्ट का विलोम शब्द हो जाएगा निश्चेष्ट, तो आंसर हो गया ऑप्शन बी निश्चेष्ट। चेष्ट का विलोम हो जाएगा निश्चेष्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सप्तशती में कौन सा समास होगा? आपको बताना है ये जो शब्द है सप्तशती, इसमें कौन सा समास है? कर्मधारय, द्विगु, बहुव्रीहि या फिर द्वंद्व। तो ये है आपको द्विगु समास, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी द्विगु समास। अब तो अब दोस्तों हम समझ लेते हैं कि ये द्विगु समास क्या होता है। तो देखिए, इसमें जो दूसरा पद होता है यानी कि जिसे हम उत्तर पद भी कहते हैं, ये आपको प्रधान होता है, और इसका पहला पद जो होता है यानी जिसे हम पूर्व पद भी कहते हैं, वो आपको संख्यावाचक विशेषण होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये जो लिखा है सप्त यानी कि सात, तो ये जो आपका जो पहला पद है यानी कि पूर्व पद, ये आपको संख्यावाचक विशेषण है। तो इसलिए ये जो आपका कौन सा समास हो जाएगा, ये आपको द्विगु समास हो जाएगा। याद रखिएगा, सप्तशती में जो पूर्व पद है वो आपको संख्यावाचक विशेषण है, इसलिए सप्तशती ये आपको द्विगु समास हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निर्मोह का सही संधि विच्छेद कौन सा होगा? निर्मोह का संधि रूप इनमें से कौन सा होगा वो आपको बताना है। निर्मोह का संधि होगा आपको निधन मोह, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी निधन मोह। ठीक है, निर्मोह का सही संधि हो गया निधन मोह। अगला अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वृत्ति किसका पर्यायवाची शब्द है? वृत्ति किसका पर्यायवाची शब्द है? आपको बताना है कि वृत्ति किसका पर्यायवाची है, तो वृत्ति है आपको जीविका का पर्यायवाची, तो आंसर होगा ऑप्शन बी जीविका। देखिए दोस्तों, समझ लेते हैं कि वृत्ति के और भी कौन-कौन से पर्यायवाची शब्द होते हैं। तो वृत्ति के और पर्यायवाची शब्द जीविका के अलावा है रोजी रोटी, आजीविका, रोजी इत्यादि। ठीक है, याद रखिएगा कि वृत्ति वृत्ति के कितने पर्याय और भी कौन-कौन से पर्यायवाची हैं।
आजीविका, रोजी रोटी, रोजी इत्यादि। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। खड़ी बोली किस हिंदी की बोली है? खड़ी बोली हिंदी की कौन सी बोली है? तो ये है आपको पश्चिमी हिंदी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पश्चिमी हिंदी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। राम धीरे धीरे पढ़ता है, इस वाक्य में धीरे धीरे ये जो शब्द है ये किस प्रकार का शब्द है? यहाँ पे आप सेंटेंस में देख रहे हैं धीरे धीरे, तो ये जो है ये किस प्रकार का शब्द है? तो याद रखिएगा दोस्तों ये है आपको क्रिया विशेषण। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी क्रिया विशेषण। दोस्तों आप समझ लेते हैं कि ये क्रिया विशेषण क्या होता है। तो देखिए, जिन शब्दों से क्रिया की विशेषता का पता चलता है उन्हें हम क्रिया विशेषण कहते हैं। ठीक है, जिन शब्दों से क्रिया की विशेषता का पता चलता है उन्हें हम क्रिया विशेषण कहते हैं। तो जैसे यहाँ पे ये जो सेंटेंस है राम धीरे धीरे पढ़ता है, तो राम का जो क्रिया है उसकी विशेषता का पता चल रहा है कि राम पढ़ता तो है लेकिन कैसे पढ़ता है, तो धीरे धीरे पढ़ता है। तो ये क्या हो रहा है कि क्रिया की विशेषता को बताया जा रहा है कि धीरे धीरे राम पढ़ता है, तो इसलिए ये धीरे धीरे जो शब्द है ये आपको क्रिया विशेषण है। ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बाबा ने मुकेश को डंडा मारा, इसमें कौन सा कारक है? आपको बताना है कि बाबा ने मुकेश को डंडा मारा। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं ने, तो बाबा ने, तो ये कौन सा कारक है? तो आपने पढ़ा होगा कर्ता ने, तो ठीक है, ये, ये आपको कारक की कौन सी विभक्ति हो गई, तो कर्ता। ठीक है, क्योंकि ने किसके साथ प्रयोग किया जाता है, कर्ता के साथ। देखिए मैं आपको पूरा बता दे रहा हूँ, एक बार ध्यान से सुन लीजिएगा। कर्ता ने कर्म को करण से या फिर द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से, संबंध का के की, अधिकरण में पर, संबोधन हे ओ अरे। ठीक है, तो ये आपको पूरा सेंटेंस होता है। तो जब आप इस सेंटेंस को पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा कर्ता ने। ठीक है, तो बाबा ने, तो यानी कि ये बाबा का ये जो यहाँ पे कारक का यूज़ हुआ है वो आपको करता है। ठीक है, तो आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, साकार में उपसर्ग कौन सा है? साकार में कौन सा उपसर्ग है ये आपको बताना है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम समझ लेते हैं कि उपसर्ग क्या होता है। उपसर्ग क्या होता है ये समझ लीजिए, जिसे हम इंग्लिश में प्रीफिक्स भी बोलते हैं। देखिए दोस्तों, वह शब्दांश जो किसी शब्द के पहले जुड़ करके एक नया शब्द बनाता है उसे हम बोलते हैं उपसर्ग। तो यहाँ पर ये जो ये जो वर्ड है साकार, इसमें आकार के आगे एक मतलब कि वर्ण जुट गया है जिसके कारण ये बन गया है साकार। तो कौन सा वर्ण है वो? तो वो है स। तो इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी स। स धन आकार, ये बन गया आपको साकार। क्लियर है? तो ये हो जाएगा जो स आपको है ये है आपका उपसर्ग, यहाँ पर प्रयोग हुआ है। ठीक है, तो आंसर हो गया डी स। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि में हुआ है? देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? ठीक है, यहाँ दोस्तों से हो जाएगा। ठीक है, तो किस लिपि से देवनागरी लिपि का विकास हुआ है? तो ये है आपको ब्राह्मी लिपि। तो आंसर हो गया ऑप्शन ए ब्राह्मी लिपि। याद रखिएगा दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ है। आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग का उच्चारण स्थान इनमें से कौन सा है? अंग, ये जो आप पढ़ते हैं क ख ग घ अंग बोलते हैं ना, अंग से कुछ नहीं, तो वही चीज़ है ये, उच्चारण स्थान इसका आपको बताना है। तो इसका अंग का उच्चारण स्थान है आपको नासिक के, यानी कि नाक के द्वारा। तो ये हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। आपको यहाँ पे चार ऑप्शन दिख रहे हैं, गोधूम, पड़ोसी, शहीद, बहू। इन चारों में से कौन सा तत्सम शब्द है? तो देखिए दोस्त, पहले समझ लेते हैं कि तत्सम शब्द क्या होता है, फिर आपको क्लियर हो जाएगा इनमें से कौन सा है। देखिए, संस्कृत के वे शब्द जिनका प्रयोग हिंदी में ज्यों का त्यों कर दिया जाता है, उन शब्दों को हम तत्सम शब्द कहते हैं। ठीक है, यानी कि जिनमें बिना परिवर्तन किए डायरेक्ट हम संस्कृत के वैसे शब्द को डायरेक्ट हिंदी में यूज कर लेंगे तो वो शब्द हो जाएंगे तत्सम शब्द। ठीक है, तो यहाँ पर आप ये जो देख रहे हैं गोधूम, तो ये गोधूम जो है ये आपको संस्कृत का शब्द है जिसे हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा तत्सम शब्द। तो इसलिए आंसर हो गया आपका ऑप्शन ए गोधूम। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? भाषा की सबसे छोटी इकाई को हम क्या बोलते हैं? वर्ण। ठीक है, तो भाषा की सबसे छोटी इकाई हो जाएगी वर्ण। आंसर हो गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हंसुए के ब्याह में खुरपी का गीत, इस लोकोक्ति का क्या अर्थ हुआ? हंसुए के ब्याह में खुरपी का गीत, तो देखिए इसका अर्थ हो जाता है असंगत बातें करना। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, असंगत बातें करना। देखिए दोस्तों, हंसुए के ब्याह में खुरपी का गीत, यानी कि आपको ये ये लोकोक्ति पढ़ने के बाद समझ में खुद आ जाएगा कि यहाँ पर जो बात चल रही है वो असंगत बातें हो रही है। ठीक है, तो इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला सवाल है, गौण किसका विलोम है? ठीक है, गौण, यहाँ पे गौण हो जाएगा, तो गौण किसका विलोम है? तो ये आपको विलोम है प्रमुख का, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रमुख। ठीक है, गौण, गौण मतलब अनइम्पॉर्टेंट और प्रमुख मतलब इम्पॉर्टेंट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। थोड़ा बहुत में कौन सा समास है? थोड़ा बहुत में आपको बताना है कि कौन सा समास है। तो देखिए दोस्तों, थोड़ा बहुत में द्वंद्व समास है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी द्वंद्व। अब हम द्वंद्व के बारे में समझ लेते हैं। कल के वीडियो में भी मैंने द्वंद्व समास के बारे में बताया था, आज फिर बता दे रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, द्वंद्व जो समास होता है इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं और दो शब्दों के बीच में योजक का प्रयोग किया जाता है और यो, और जो योजक शब्द होता है उसका लोप होता है। यहाँ थोड़ा और बहुत, इसके बीच में ये जो आप योजक देख रहे हैं, इस यहाँ पर योजक शब्द का लोप है। तो कौन कौन से योजक शब्द हो सकते हैं? और, अथवा, तथा, एवं, या, ये सारे योजक शब्द का यूज़ हो सकता है। तो जब आप जब आप थोड़ा बहुत को तोड़ेंगे तो ये बन जाएगा थोड़ा थोड़ा या बहुत। ठीक है, तो यहाँ पर या जो योजक शब्द बाहर निकल के आ रहा है, तो जब भी कोई योजक शब्द का लोप हो तो याद रखिएगा कि वो जो समास होगा वो आपको द्वंद्व समास होगा। क्लियर है? कैसा समास होगा? द्वंद्व समास। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नवोढ़ा का संधि रूप होगा। नवोढ़ा का संधि रूप, संधि बताना है आपको नवोढ़ा का संधि रूप। तो देखिए दोस्तों, ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए आंसर। आंसर होगा ऑप्शन ए नवधन ऊढ़ा। नवोढ़ा का संधि रूप हो जाएगा नवधन ऊढ़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रभा कीट किसका पर्यायवाची शब्द है? प्रभा कीट किसका पर्यायवाची शब्द है? तो ये है आपको जुगनू का, जो रात में पीला पीला जलता है ना, जिस जो कीट होता है उसे हम बोलते हैं जुगनू, तो वही है आपको प्रभा कीट। ठीक है, तो प्रभा कीट का पर्यायवाची है जुगनू। और भी इसके कौन कौन से पर्यायवाची हैं वो जान लीजिए, खगोत, पटबीजना, भगजोगिनी, सोनकिरवा। ठीक है, एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। प्रभा कीट के अलावा कौन कौन से, जुगनू के अलावा खगोत, पटबीजना, भगजोगिनी, सोनकिरवा। ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, उसका कोट पुराना था। इस वाक्य में ये जो पुराना है, ये आपको पुराना शब्द क्या है? ठीक है, तो ये है आपको विशेषण। ठीक है दोस्तों, तो ये है आपको विशेषण। तो याद कर लीजिए, देखिए तो समझ लेते हैं कि विशेषण क्या होता है। देखिए, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाएं उन्हें हम विशेषण कर विशेषण कहते हैं। ठीक है, तो कैसी विशेषता? गुण, दोष, संख्या, परिमाण, रंग इत्यादि। ठीक है, तो जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं उन्हें हम विशेषण कहते हैं। तो यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं पुराना, तो पुराना से क्या पता चल रहा है कि वो जो कोट है उसका वो पुराना है, ओल्ड है, तो इसलिए उसकी विशेषता का पता चल रहा है, तो ये आपको हो जाएगा विशेषण। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, किस कारक में से विभक्ति का प्रयोग साधन के अर्थ में होता है? से विभक्ति का प्रयोग साधन के अर्थ में होता है, तो मैं अभी मैंने आपको बताया था, कर्ता ने कर्म को करण से द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से, संबंध का के की, अधिकरण में पर, संबोधन हे ओ अरे। ठीक है, तो यहाँ पे से का यूज़ दो बार हो रहा है, देखिए करण से और अपादान से। तो अब आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि करण से, करण के साथ भी से का यूज होता है और अपादान के साथ भी से, तो दोनों में क्या अंतर है ये समझ लीजिए। अपादान से, देखिए जब भी किसी भी चीज़ में अलगाव दर्शाया जाए, यानी कि पेड़ से पत्ता गिरता है तो पेड़ से पत्ता अलग हो रहा है तो वहाँ पर हो जाएगा अपादान से। ठीक है, अपादान कारक। और जब नॉर्मली यहाँ पे बोल रहा है कि विभक्ति का प्रयोग साधन के अर्थ में हो तो वहाँ पर आपका हो जाएगा करण से, कर्ता ने कर्म को करण से। तो यहाँ पर ये जो से है ये नॉर्मल से है, तो इसलिए ये हो जाएगा करण कारक। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, संघ की भाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के अनुच्छेद में कहा गया है। आपको बताना है कि ये किस अनुच्छेद में कहा गया है, तो ये है आपको अनुच्छेद 343 यानी कि 343। संघ की भाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के अनुच्छेद 343 में कहा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नीचे दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। आपको बताना है कि इन चारों में से तद्भव शब्द कौन सा है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम समझ लेते हैं कि ये तद्भव शब्द क्या होता है। तो देखिए, हिंदी में प्रयुक्त संस्कृत के बदले रूप को हम क्या कहते हैं, तद्भव कहते हैं। यानी कि संस्कृत का अगर कोई वर्ड है उसको अगर हम हिंदी में कन्वर्ट कर दें तो वो आपको हो जाता है तद्भव, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कौन सा है, तो ये है आपको प्रलाप, ठीक है, नहीं सॉरी मुँह, मुँह जो है आपका वो है आपका तद्भव शब्द, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मुँह, ठीक है ना दोस्तों। तो ये आपका मुँह जो है वो आपका तद्भव शब्द है, तो इसलिए आंसर हो गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, दिए गए शब्दों में भिन्न अर्थ वाला शब्द इनमें से कौन सा है। आपको बताना है कि ये जो चार ऑप्शन है, तुरंग, मृगेंद्र, मृगराज और व्याघ्र, इन चारों में से एक जो शब्द है वो आपको ऑड है, तो वो कौन सा है, तो वो है आपको तुरंग। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तुरंग। तुरंग का मतलब होता है घोड़ा, और जबकि मृगेंद्र, मृगराज और व्याघ्र का मतलब होता है शेर, यानी कि सिंह, ठीक है। तो याद रखिएगा तुरंग का अर्थ होता है घोड़ा और मृगेंद्र, मृगराज, व्याघ्र का अर्थ होता है शेर, तो इसलिए तुरंग अलग हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द इनमें से कौन सा है। आपको बताना है कि इन चारों में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, तो वो है आपको ऑप्शन बी दर्शनाभिलाषी। ये आपको इस प्रकार लिखा जाता है जैसा कि ऑप्शन बी में दिया है, तो इसलिए ये आपको करेक्ट है, दर्शनाभिलाषी। याद रखिएगा, देख लीजिए ध्यान से किस प्रकार दर्शन, दर्शनाभिलाषी लिखा जाता है, ये है आपको इसका शुद्ध वर्तनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई ईर घाट तो कोई बीर घाट, इस लोकोक्ति का क्या अर्थ हुआ? कोई ईर घाट तो कोई बीर घाट, यानी कि तालमेल न होना। तो ऑप्शन, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तालमेल न होना, यानी कि कोई इधर तो कोई उधर, यानी कोई भी तालमेल नहीं होना, कोई ईर घाट कोई बीर घाट, तालमेल न होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, ग्रहण का विलोम शब्द क्या होगा? ग्रहण यानी कि एक्सेप्ट करना, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा? तो इसका उल्टा हो जाएगा त्याज, यानी कि रिजेक्ट कर देना, न लेना, ठीक है। तो ये आपको ग्रहण का विलोम शब्द हो जाएगा त्याज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुपट्टा में कौन सा समास है? दुपट्टा में कौन सा समास है? तो ये है आपको द्विगु समास, तो आंसर होगा ऑप्शन सी द्विगु। अभी मैंने आपको कुछ देर पहले द्विगु समास के बारे में बताया था, एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, समझ लीजिएगा ध्यान से। देखिए इसमें जो द्विगु समास होता है, इसमें जो दूसरा पद हो, दूसरा पद होता है जिसे हम उत्तर पद कहते हैं, वो आपको प्रधान होता है, और इसका पहला पद जो होता है वो आपको संख्यावाचक विशेषण होता है, ठीक है। तो ये जो दुपट्टा यानी कि दो पट्टा, इसमें दो, दो जो हो रहा है यूज़, वो आपको संख्यावाचक विशेषण है, इसलिए ये कौन सा समास हो जाएगा? ये द्विगु समास हो जाएगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, तिरस्कार का संधि रूप इनमें से कौन सा होगा? तिरस्कार का संधि रूप बताना है, तो ये हो जाए आपको तिरह धन कार। तिरह धन कार का मतलब हुआ तिरस्कार, तो तिरस्कार का संधि रूप हो गया तिरह धन कार। आंसर हो गया ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विपिन का पर्यायवाची इनमें से कौन सा है? विपिन का पर्यायवाची आपको बताना है, तो ये है आपको जंगल। तो आंसर हो गया ऑप्शन सी जंगल। देखिए दोस्तों, विपिन का पर्यायवाची जंगल हुआ, इसके अलावा और कौन कौन से होते हैं तो वो जान लीजिए, वन, कानन, अरण्य इत्यादि। ठीक है, तो विपिन का जंगल हो गया, वन हो गया, कानन, अरण्य इत्यादि, ये सारे आपको विपिन के पर्यायवाची शब्द हो गए। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ए रमेश यहाँ आओ, इस वाक्य में कौन सा कारक है? अभी मैंने आपको दो बार कारक की विभक्ति सारी बतलाई थी कि कर्ता ने कर्म को करण से द्वारा संप्रदान का, संप्रदान को के लिए अपादान से संबंध का के की अधिकरण में पर संबोधन हे ओ अरे। तो यहाँ पे संबोधन के साथ आ रहा ना ए, ए रमेश, तो यहाँ पे ए जो है ये आपको संबोधन कारक है, तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन डी संबोधन कारक। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलमारी ये जो शब्द है ये किस प्रकार का शब्द है, यानी कि कहाँ का शब्द है अलमारी? तो ये जो आपको शब्द ये पुर्तगाली शब्द है, तो इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अलमारी पुर्तगाली शब्द है। याद रखिएगा अलमारी पुर्तगाली शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताइए। अतिशयोक्ति ये आपको किस प्रकार लिखा जाना है आपको बताना है, इसका शुद्ध वर्तनी कौन सा होगा? तो ये आपको हो जाएगा ऑप्शन बी। जिस प्रकार ऑप्शन बी में अतिशयोक्ति लिखा हुआ है ये है अतिशयोक्ति का शुद्ध वर्तनी, तो आंसर होगा ऑप्शन बी अतिशयोक्ति। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा शब्दकोश में सबसे बाद में आएगा? यदि हम हिंदी डिक्शनरी के अनुसार इन वर्ड को सम, इन वर्ड्स को अगर सजाते हैं तो इनमें से कौन सा पहले आएगा? ठीक है, सॉरी सबसे बाद में आएगा, तो कौन सा आएगा? तो वो आपको आएगा ह्रास, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ह्रास। ये आपको हिंदी डिक्शनरी में सबसे लास्ट में आएगा। ठीक है, क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा शब्द रूप शुद्ध है, यानी कि आशीर्वाद को हम किस प्रकार लिखेंगे, कौन सी शुद्ध वर्तनी है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर आप ऑप्शन बी देख सकते हैं, ये है आशीर्वाद का शुद्ध रूप। आशीर्वाद इसी प्रकार लिखा जाता है, यानी कि ये हो गया इसका शुद्ध वर्तनी। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मूर्धन्य ध्वनियाँ कौन सी होती हैं? आपको बताना है कि मूर्धन्य ध्वनियाँ कौन सी होती हैं। तो मूर्धन्य ध्वनियाँ होती हैं ट ठ ड ढ। ठीक है, तो ये हो गया ऑप्शन ए ट ठ ड ढ। देखिए दोस्तों, मूर्धन्य ध्वनियाँ क्या होती है बस समझ लीजिए। मूर्धा से जिनका उच्चारण मूर्धा से हो उन्हें हम मूर्धन्य वर्ण कहते हैं। ठीक है, जिनका उच्चारण मूर्धा से हो उन्हें हम मूर्धन्य वर्ण कहते हैं। तो इसके अंतर्गत कौन कौन सी आ जाएंगी? तो ट वर्ग के, तो ट वर्ग में आ गया ना आपको ट ठ ड ढ। इसके अलावा और कौन कौन सी मूर्धा से उच्चारित होती हैं? तो वो है हमको र, री तथा मूर्धन्य स। ठीक है, जिसे हम हिंदी में पेट फड़वा सा भी बोलते हैं, बचपन में हमने पढ़ा होगा पेट फड़वा सा, तो ठीक है, उसे हम मूर्धन्य सा भी बोलते हैं, तो वो आपका मूर्धन्य ध्वनियाँ हो जाएंगी वो भी। तो याद रखिएगा इस चीज़ को। आगे बढ़ते हैं।
युयुत्सु का क्या अर्थ है? युयुत्सु, इसका क्या अर्थ होता है? तो इसका अर्थ होता है युद्ध करने का इच्छुक। तो युद्ध करने का इच्छुक हो उसे हम युयुत्सु कहते हैं। तो आंसर हो गया ऑप्शन बी युयुत्सु, यानी कि युद्ध करने का इच्छुक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन कीजिए। क्षमा कीजिए मैं कल नहीं आ पाऊंगा क्योंकि मैंने पटना जाना है। जब आप इस सेंटेंस को पढ़ेंगे तो आपको यहाँ खुद समझ में आ जाएगा कि मैंने, मैंने पटना जाना है, ये कैसा शब्द हुआ है, मतलब ये कैसा वाक्य हुआ। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, मुझे पटना जाना है। तो आंसर का किस में त्रुटि है आपको, ऑप्शन सी में, क्योंकि मुझे पटना जाना है। ठीक है, क्लियर हो गया, ऑप्शन सी में गलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। राम नाम जपना पराया माल अपना, इसका क्या अर्थ हुआ? राम नाम जपना पराया माल अपना, तो इसका आपको मतलब हो गया कि धोखे से धन, धन जमा करना, यानी कि धोखे से धन जमा करना को हम बोलते हैं राम नाम जपना पराया माल अपना। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। जातीय का विलोम शब्द इनमें से कौन सा होगा? जातीय का विलोम शब्द इनमें से कौन सा होगा, यानी कि अपोजिट, तो वो आपको हो जाएगा विजातीय। तो आंसर हो गया ऑप्शन सी विजातीय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस समास में पहला पद संख्यावाची होता है? अभी मैंने आपको दो तीन बार बता चुका हूँ कि संख्यावाची जो पहला पद हो तो वो आपको कौन सा समास होगा, तो वो आपको हो जाएगा द्विगु। क्लियर है, द्विगु समास में जो पहला पद होता है वो आपको संख्यावाची होता है और जो दूसरा पद होता है वो आपको क्या होता है, प्रधान होता है। क्लियर है, तो द्विगु हो जाएगा आपको इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उज्ज्वल का संधि रूप इनमें से कौन सा होगा? उज्ज्वल का संधि रूप हो जाएगा आपको उत्धन ज्वल। यहाँ पे हलन छूट गया है, याद रखिएगा उत्धन ज्वल। उज्ज्वल का सही संधि रूप हो गया उत्धन ज्वल, तो आंसर हो गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। खल का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है कि खल, खल हम बोलते हैं ना बहुत ही खल है, तो खल का पर्यायवाची शब्द इनमें से कौन सा होगा या फिर तीनों ही होगा? तो देखिए खल का पर्यायवाची दुष्ट, नीच, पाजी, ये तीनों ही हैं, तो इसलिए आंसर होगा ऑप्शन डी, ये सभी। खल का पर्यायवाची दुष्ट, नीच, पाजी तीनों ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम हिंदी में ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? अभी मैंने आपको बताया था कि संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयोग में लाते हैं, ठीक है, तो वैसे शब्द को हम बोलते हैं तत्सम शब्द। क्लियर है, तत्सम शब्द वैसे शब्द कहलाते हैं। ठीक है, जिनका यूज डायरेक्ट ही संस्कृत वाले वर्ड को हम डायरेक्ट यूज कर लेते हैं उन्हें हम तत्सम शब्द कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है? कौन सा प्रतिनिधि आपको शुद्ध यहाँ पे नजर आ रहा है? तो ये है आपका ऑप्शन बी में। ठीक है, ऑप्शन, ऑप्शन बी में जो प्रतिनिधि लिखा है ये आपको शुद्ध रूप है, इसका वर्तनी शुद्ध है, बाकी सब गलत है। ठीक है, इस चीज़ को याद रखिएगा, ध्यान से देख लीजिएगा, एग्जाम में पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, यायावर का क्या अर्थ है? यायावर का आपको अर्थ बताना है कि यायावर का क्या अर्थ होता है। तो देखिए दोस्तों, यायावर का अर्थ होता है एक स्थान पर टिक कर न रहने वाला। ठीक है, आंसर होगा ऑप्शन सी, यायावर का अर्थ हुआ एक स्थान पर टिक कर न रहने वाला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से वाक्य के अशुद्ध रूप का चयन कीजिए। देखिए आप सॉरी, वाक्य के शुद्ध रूप का आपको बताना है कि इन चारों में से शुद्ध कौन सा है आपको सेंटेंस।
तो देखिए, बैल और बकरी घास चरते हैं, ठीक है, ये आपको हो जाएगा ऑप्शन बी सही। ये वाक्य जो है आपको करेक्ट सेंटेंस है, बैल और बकरी घास चरते हैं, तो आंसर हो गया ऑप्शन बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ममता कम बोलती है, रेखांकित वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन कीजिए, यानी कि जो कम बोलता है उसे हम क्या बोलेंगे, जो कम बोलता हो उसे हम क्या बोलेंगे। तो आपको पता होगा कि जो कम बोलता है उसे हम क्या बोलते हैं, मितभाषी। तो आंसर हो गया ऑप्शन सी मितभाषी, ठीक है। ममता कम बोलती है यानी कि ममता क्या है, मितभाषी है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वानर का तद्भव रूप इनमें से कौन सा है। वानर का तद्भव रूप हो जाएगा आपको बंदर, ठीक है। वानर जो है आपको तत्सम शब्द हो गया, जब इसे हम तद्भव में चेंज करेंगे तो ये आपको हो जाएगा बंदर। क्लियर है, आंसर होगा ऑप्शन डी बंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। शब्द का शुद्ध रूप इनमें से कौन सा है, यानी कि आगामी किस प्रकार लिखते हैं यह बताइए। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन सी आगामी, ये आपका शुद्ध रूप है। शब्द ये जो आगामी शब्द है ये आपको मतलब कि सही है और बाकी सब ये तीनों आपको गलत हैं, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन सी हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। वाक्य में आपको अशुद्ध भाग का बताना है कि किस पार्ट में गलती है। तो देखिए, डॉक्टर के कहने पर मैंने शाम सुबह लंबी सैर पर जाना शुरू कर दिया है। जब आप इस सेंटेंस को पढ़ेंगे तो आपको यहाँ लग जाएगा शाम सुबह या फिर सुबह शाम। आपने कभी भी क्या बोलते हैं आपके शाम सुबह होता है फिर सुबह शाम होता है, तो इसलिए यहाँ पर ये जो सेंटेंस है ये गलत है। सुबह शाम सुबह ना हो करके सुबह शाम होगा, तो इसलिए इस पार्ट में गलत है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर हो गया। तो दोस्तों हम लोगों ने आज के सेट में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे सभी को कंप्लीट कर लिया है। यदि आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आज और साथ ही साथ आप अपने मार्क्स को भी बताएं कि आपको इसमें से कितने सवाल आ रहे थे और कितने नहीं आ रहे थे, ठीक है दोस्तों। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें और वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तब तक के लिए bye and thank you for watching this video.